वेरिएबल क्या होता है, बड़े ध्यान से सुनना। Variable is an alphabet which is used to represent the unknown number. Very important, ये हमें अननोन नंबर के बारे में बताता है। चार ऑपरेशन होते हैं, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन। मैथमेटिक्स में यही चार अरिथमेटिक ऑपरेशंस होते हैं। क्लियर है? देखो जहां पर भी आपको add, sum, total, all together, plus, in all दिख जाए, वहां पर आपको एडिशन करना है। अगर आप इक्वेशन में एक साइड में प्लस फाइव करते हो तो दूसरे साइड भी प्लस फाइव करना होगा ताकि ये इक्वेशन बराबर रहे। तो हर बार आपको ये करने की जरूरत नहीं है। अब आपको क्या करना है, वहां पर ट्रांसपोजिशन मेथड का यूज करना है, ठीक है। वरना आप प्लस सेवन माइनस सेवन करोगे, ठीक है, बट कब तक करोगे, इसलिए वहां पर ट्रांसपोजिशन मेथड आता है। हेलो डियर लर्नर्स, क्या हालचाल भाई, कैसे है सब? मेरा नाम प्रियांशु शुक्ला, आप सभी का मैथमेटिक्स मेंटर। स्वागत करता हूं आप सभी को physics वाला के इस ऑसम से यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे, जहां पर हम पढ़ रहे हैं Rapid Revision. और आज के क्लास में हम Class 7 का बहुत ही शानदार और बहुत ही सिंपल सा चैप्टर पढ़ेंगे। सिंपल सा चैप्टर का नाम है सिंपल इक्वेशन, ठीक है। नाम में ही देख सकते हैं भैया, चैप्टर का नाम क्या है, सिंपल इक्वेशन। तो मैं बता रहा हूं चैप्टर बहुत ज्यादा सिंपल है, ठीक है, बहुत सिंपल और बहुत ईजी है। तो ये चैप्टर में हम पढ़ेंगे क्या क्या, सबसे पहले ये देख लेते हैं। हम पढ़ेंगे इसमें इंपॉर्टेंट टर्म्स कि what are the important terms, then हम इसमें पढ़ेंगे expression versus equation, then solution for an simple equation, ठीक है। और इसमें हम लोग बहुत सारे क्वेश्चंस भी करेंगे, ठीक है। सो क्वेश्चन इसमें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखना। जो भी मैं टॉपिक पढ़ा रहा हूं इसके जितनी ज्यादा आप प्रैक्टिस करोगे, जितने ज्यादा क्वेश्चंस को सॉल्व करोगे, उतना ज्यादा आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा टॉपिक। और सबसे पहले हम देखेंगे व्हाट इज एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन, ठीक है। एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन जानने से पहले आपको कुछ टर्म्स जानना पड़ेगा, क्योंकि अभी मैं आपको एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन समझाऊंगा, ठीक है। बट उसके लिए पहले आपको कुछ टर्म्स जानना है, और वो टर्म्स के नाम क्या है, वेरिएबल। तो वेरिएबल क्या होता है, बड़े ध्यान से सुनना। Variable is an alphabet which is used to represent the unknown number. Very important, ये हमें अननोन नंबर के बारे में बताता है। देखो कुछ एक अननोन नंबर है जो हमें फाइंड करना है। एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन में कुछ अननोन नंबर्स होते हैं, उन्हें हमें फाइंड करना होता है, जिनके बारे में हम पढ़ रहे हैं, इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, वेरिएबल, ठीक है। इतना याद रखना है कि variable is an unknown number, ठीक है। तो सर हम इसे डिनोट किससे करते हैं, इसे हम हमेशा डिनोट करेंगे अल्फाबेट से, जैसे कि हो गया X, Y, Z, A, B, C, जो भी आपको लगे वो कर लेना, ठीक है। उसके बाद आता है constant. Constant is nothing but the fixed value, ठीक है। It is nothing but a value और a number that never change. कुछ ऐसे चीज जो कभी चेंज नहीं होती, its value is same throughout. कहीं पे भी आप देख लो, मैं हमेशा ये बात बोलता हूं कि देखो सेवन की वैल्यू हर जगह सेम होगी, एट की वैल्यू हर जगह सेम होगी, टेन की वैल्यू, टू हंड्रेड की वैल्यू, कोई भी आप कांस्टेंट नंबर ले लो, कोई भी नंबर ले लो, उसकी वैल्यू तो हमेशा फिक्स रहेगी ना, वो कभी चेंज नहीं होगा, ठीक है। तो बेसिकली यहां पर कांस्टेंट का मतलब होता है जिसकी वैल्यू कभी चेंज ना हो, उसे हम बोलते हैं कांस्टेंट। देन आता है कोएफिशिएंट, देन आता है कोएफिशिएंट। तो देख लेते हैं, coefficient is a numerical factor of a term containing constant and a variable. Basically आप देखते हैं जब वेरिएबल और कांस्टेंट हम साथ में लिख दें, फॉर एग्जाम्पल मैंने लिखा टू एक्स, यहाँ पर टू कांस्टेंट है और एक्स क्या है, वेरिएबल है। देन उसके बाद मैं लिख देता हूँ सेवन वाई, ठीक है। तो यहाँ पर सेवन एक कांस्टेंट है, y क्या है, y एक वेरिएबल है, क्योंकि y की वैल्यू हमें नहीं पता, x की वैल्यू कुछ हमें नहीं पता। X की वैल्यू अगर वन हो जाएगी तो हम क्या करेंगे, टू इंटू वन लिख के इसको हम टू लिख सकते हैं, ठीक है। X की वैल्यू चेंज हो गई अगर तो x two into two which is equal to four हो जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हो कि x की वैल्यू क्या है, x की वैल्यू हमेशा चेंज हो रही है, ये एक अननोन नंबर है, इसके बारे में हमें पता नहीं होता। क्लियर है। तो कोएफिशिएंट क्या है, अगर मैं पूछता हूं कि x का कोएफिशिएंट क्या है तो आप बोलोगे टू, अगर मैं पूछता हूं y का कोएफिशिएंट क्या है तो आप बोलोगे सेवन। इसी तरीके से हम कोएफिशिएंट को निकालते हैं। तो सर ये सब है क्या, हमने जो पढ़ा वेरिएबल, कांस्टेंट, कोएफिशिएंट, ये सब है क्या, तो इसके लिए जरूरी है हमारा पढ़ना, वो है एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन। यहां पर ये यूज होता है, ठीक है। सो बेसिकली यहां देख सकते हो algebraic expression is an expression that is made up of किसका बना हुआ भैया, वेरिएबल का, कांस्टेंट का और कोएफिशिएंट का, ठीक है, एंड साथ में अरिथमेटिक ऑपरेशन, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट, बड़े ध्यान से सुनना और समझना। यहां पर आप देखो कि सर ये जो फाइव एक्स है, यहां पर आप देख सकते हो यहां पर x क्या है, x आपका आप बोलोगे x वेरिएबल है, ठीक है, क्योंकि इसकी वैल्यू नहीं पता, ये वैल्यू अननोन है, हमें x के बारे में नहीं पता। तो सर हमें y के बारे में भी तो नहीं पता, हमें x के बारे में भी नहीं पता और हमें y के बारे में भी नहीं पता। तो आप क्या बोलोगे, आप बोलोगे कि ये क्या है सर, ये वेरिएबल है, ठीक है सर। उसके बाद अगर मैं यहाँ पर फाइव के बारे में बात करूँ तो ये फाइव क्या है, तो फाइव के बारे में आप बात करोगे, ये है कोएफिशिएंट ऑफ एक्स। ये क्या है sir, coefficient of x, x का ये कोएफिशिएंट है, ठीक है सर। यहाँ पर जो प्लस बना हुआ, ये माइनस साइन बनी हुई है, ये क्या है सर, अरिथमेटिक ऑपरेशन। ये क्या है सर, अरिथमेटिक ऑपरेशन। बताना मैथमेटिक्स में फटाफट सोचना और बताना कि मैथमेटिक्स में कितने ऑपरेशंस होते हैं, अरिथमेटिक ऑपरेशन कितने होते हैं। तो आप बोलोगे सर चार ऑपरेशन होते हैं, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन। मैथमेटिक्स में यही चार अरिथमेटिक ऑपरेशंस होते हैं। क्लियर है। चलो अब उसके बाद अगर मैं इसके सामने प्लस थ्री लिख दूं तो आप क्या बोलोगे, ये थ्री क्या है यहाँ पर, कांस्टेंट है, थ्री कांस्टेंट है सर। आप कहीं पे भी चल जाओ थ्री की वैल्यू तो सेम होगी, और अगर मैं प्लस की बात करूं तो ये आपका अरिथमेटिक ऑपरेशन हो जाएगा। तो सर ये क्या है आपका अलजेब्रिक एक्सप्रेशन, ये कुछ भी हमें बता सकता है, किसी के बारे में भी बता सकता है। यहाँ पर आपका कोएफिशिएंट है, यहाँ पर आपका वेरिएबल है, अरिथमेटिक ऑपरेशन और यहाँ पर कांस्टेंट है। इसके बारे में हम आगे और जानेंगे और समझेंगे, इसके ऊपर हम क्वेश्चन जब सॉल्व करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। क्लियर है। तो आई होप आपको अरिथमेटिक टर्म्स, इंपॉर्टेंट टर्म्स में अरिथमेटिक अलजेब्रिक एक्सप्रेशन समझ में आ गया होगा। चलिए आगे चलते हैं और देखते हैं एक्सप्रेशन वर्सेस इक्वेशन। तो बड़े ध्यान से सुनना, इक्वेशन क्या होता है। इक्वेशन में मोस्ट इंपॉर्टेंटली यहां पर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज आती है और वो है क्या, वो है आपका दो side L H S which is equal to R H S. Sir इसका मतलब क्या है, देखो आप इक्वेशन को ऐसा समझ सकते हो, इक्वेशन एक तराजू है। इक्वेशन क्या है सर, इक्वेशन एक तराजू है जिसके दोनों तरफ एक्सप्रेशन है, ठीक है, और ये हमेशा इक्वल रहेंगे। ये वाला साइड जो है इक्वेशन का और ये वाला साइड जो है इक्वेशन का, जिसको हम बोलते हैं लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड, ये हमेशा क्या रहेंगे, ये हमेशा इक्वल रहेंगे, ठीक है। बड़े ध्यान से सुनना, मैं फिर से बता रहा हूं। देखो एक्सप्रेशन अगर मैं लिखता हूं सेवन एक्स माइनस वाई, plus three, तो ये तो एक एक्सप्रेशन हो गया। लेकिन अगर मैं इसी को इक्वेट कर दूं इक्वल टू साइन से, इसी को मैं इक्वेट कर दूं इक्वल टू साइन से, और मैं इसके आगे भी एक एक्सप्रेशन लिख देता हूं, for example four x plus three, for example मैंने ये लिख दिया, तो यहां पर आप क्या देख रहे हो, बीच में एक यहां पर एल एच एस है, ये लेफ्ट हैंड साइड है और ये आपका राइट हैंड साइड। याद रखना इसकी वैल्यू और इसकी वैल्यू एकदम सेम रहेगी, एकदम सेम रहेगी अगर ये इक्वेशन है। अगर ये इक्वेशन है, इक्वेशन को मैंने क्या बोला, तराजू है, इक्वेशन एक तराजू है। अगर हम इक्वेशन के इस साइड में कुछ कर रहे हैं तो हमें इक्वेशन के इस साइड भी कुछ करना पड़ेगा, तभी वो क्या बनेगा, इक्वेशन बनेगा। इक्वेशन का मतलब ही यही होता है कि भैया उसके दोनों तरफ बराबर होना चाहिए। एक ऐसा न्याय का तराजू बोल सकते हैं इसे, जहां पर दोनों साइड बराबर रहेंगे। क्लियर है? चलो कुछ इक्वेशन के बारे में अगर मैं लिखूं seven x plus three is equal to seven, ठीक है, तो यहां पर भी आप देख सकते हो ये क्या है, ये आपका एक क्या है, ये आपका बेसिकली एक इक्वेशन है, ठीक है। ये भी एक्सप्रेशन, ये भी एक्सप्रेशन, बीच में मैंने इक्वल टू की साइन लगा दी। तो आपको बस इतना समझना है कि इक्वेशन में कुछ नहीं रहेगा, एक इक्वल टू की साइन आ जाएगी और उसके बाद आपका एक नंबर आ जाएगा, ठीक है। तो यहां पर आपको दो चीज मिलेगी, L H S equal to R H S, this is very important, equal to आना चाहिए, बराबर होना चाहिए, ये दोनों साइड बराबर रहेंगे हमेशा, हमेशा ये बराबर रहेंगे, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। अब आगे चलेंगे और इसके बाद देखेंगे setting up of an equation. हमें इक्वेशन बनाना कैसा है, हमें सीखना क्या है उसमें। तो देखो अगर आपको इक्वेशन बनाना सीखना है ना, तो उसके लिए आपका कुछ मैथमेटिकली वोकैब ठीक होना चाहिए, मैथमेटिक्स के वोकैब ठीक होना चाहिए। जैसे सर यहां पर लिखा है सम, तो सर ये सम क्या होता है, यहां पर लिखा है सब्ट्रैक्टेड, तो सब्ट्रैक्टेड क्या है, टाइम्स क्या होता है, ठीक है। यहां पर डिवाइडेड है, कुछ वर्ड्स तो आप बता दोगे, यहां पर इस लिखा है, यहां पर भी इस लिखा है, यहां पर भी इस लिखा है, यहां पर गिव्स लिखा है, तो ये सब है क्या। देखो तो उसके लिए ना कुछ मैथमेटिकली ये, ये है the keyword of word problem. Word problem में आपको कुछ कीवर्ड्स जानना है। देखो जहां पर भी आपको add, sum, total, all together, plus, in all दिख जाए, वहां पर आपको एडिशन करना है, ठीक है। जहां पर भी आपको multiply, product, times, twice, total, multiplied by दिख जाए, वहां पर आपको मल्टीप्लाई करना है। सिमिलरली सब्ट्रैक्शन के लिए subtract, remain, difference, less than, fewer, how many more, minus आ जाए तो आपको माइनस करना, सब्ट्रैक्शन करना। Similarly for divide, divide quotient goes into split equality and each, इस तरीके से कुछ दिख जाए तो वहां पर आपको क्या करना है, वहां पर आपको करना है डिवाइड। तो ये बेसिकली एक कुछ कीवर्ड्स है जिसकी मदद से आपको करना है, ठीक है। चलो अब उसके बाद अगर आपको मैं बता दूं इक्वल टू के लिए, अगर ईस आ जाए, अगर गिव्स आ जाए, ठीक है, अगर इक्वल आ जाए, इक्वल्स, तो ये आ जाए, इसका हमेशा मतलब होता है इक्वल टू। ये जब भी आ जाए तो आपको समझ लेना ये क्या है, इक्वल टू, ठीक है। ये हमेशा क्या आ जाएगा आपका इक्वल टू। कुछ और वर्ड्स भी आप धीरे देखो, ये आपको वोकैब खुद बनाना है समय के साथ, ये याद रखना आपको वोकैबुलरी मैथमेटिक्स में खुद से बनाना है। जैसे ये क्वेश्चन आपने सॉल्व किया, ठीक है, ये तो मैंने आपको डायरेक्ट बता दिया कि ये वोकैब है, बट आपको अपनी वोकैबुलरी खुद बढ़ानी है मैथमेटिक्स में। कैसे बढ़ाएंगे, क्वेश्चन सॉल्व करके। जैसे यहां पर लिखा है the sum of a number x and four. Sum मतलब क्या होता है सर, सम का मतलब होता है ऐड करना। ऐड करना मतलब हमें वहां पर कौन सा ऑपरेशन यूज करना है, एडिशन का। तो सम करना है किसका, नंबर का। नंबर क्या है सर, एक्स है, तो लिख दो सर एक्स। उसका सम कर रहे हैं किसके साथ, फोर के साथ। और इस क्या है, देखो the sum of number x and four is nine, is मतलब इक्वल टू नाइन।
इक्वल टू नाइन, लो सर बन गया। तो आपने यहाँ देखा इज मतलब इक्वल टू, देखो हमेशा याद रखना इसके इक्वल टू इस साइड वाला नंबर हमेशा लेफ्ट हैंड साइड रहेगा, इसके इक्वल उस साइड वाला नंबर हमेशा राइट हैंड साइड रहेगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर फिर से चलते हैं, टू सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम वाई, दो हमने सब्ट्रैक्ट किया वाई से। देखो हमेशा याद रखना यार, मैं हमेशा जब वर्ड प्रॉब्लम सॉल्व करवाता हूं या फिर इक्वेशन बनाने की बात आती है ना, ये बात दिमाग में रखना कि जो लिखा है उसको हिंदी में कन्वर्ट करने की कोशिश करो, क्योंकि यार देखो हमें पढ़ना है, हमें समझना है, हमें English आनी चाहिए, बट अगर उसे प्रॉपरली कन्वर्ट करना है ना तो पहले उसे हिंदी में कन्वर्ट करना। तो सर हिंदी में कैसे कन्वर्ट करें, बड़े ध्यान से सुनना। टू सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम वाई, दो को मैंने सब्ट्रैक्ट किया वाई से, वाई से मैंने दो को सब्ट्रैक्ट किया, समझ रहे हो, वाई को y से मैंने दो सब्ट्रैक्ट कर दिया, y से मैंने दो ले लिया, तो इज क्या आ गया, इज आ गया eight. Two subtracted from y, दो मैंने सब्ट्रैक्ट कर दिया y से, मुझे क्या मिल गया, एट मिल गया, बन गया, ठीक है। अब टेन टाइम्स ए, दस गुना ए का सत्तर होता है, ये लिखा है ten times A is seventy, the number B divided by five, the number B divided by five gives, क्या दे रहा है हमें, क्या दे रहा है हमें, सिक्स दे रहा है, क्लियर है। तो देखो यहां पर आपको समझ में आना चाहिए, गिव्स मतलब दे रहा है, दे रहा है मतलब इक्वल टू। तो ये सारी चीज आप जब पढ़ोगे तो आपकी वोकैब ठीक होगी, ठीक है। तो आपको ये वोकैब में ना ये चीज मस्ट इंपॉर्टेंट है, कीवर्ड्स, और ये कीवर्ड्स आपको विद टाइम खुद बनाना पड़ेगा और यहाँ पर मोस्टली लिखे हुए हैं, ठीक है। बट ये जब आप सॉल्व करोगे ना सर, जब ये आप सॉल्व करोगे तब समझ में आएगा। यहाँ पर डायरेक्ट सब्ट्रैक्ट लिखा तो आप कर दोगे जो डायरेक्ट डायरेक्ट वर्ड है, बट कुछ हार्ड वर्ड्स आ जाएंगे ना तो जब तक क्वेश्चन सॉल्व नहीं करोगे तब तक आप उसे इंप्रूव नहीं कर पाओगे। तो मैथमेटिक्स में क्वेश्चन सॉल्व करना इज मस्ट, ठीक है, बहुत जरूरी है। और वर्ड प्रॉब्लम करना है तो भैया करना तो पड़ेगा, ठीक है। तो चलो चलते हैं और यहाँ देखते हैं सोल्यूशन फॉर लीनियर इक्वेशन। तो यहाँ पर मैंने एक बनाया तराजू। भैया मैंने पहले भी बताया था इक्वेशन एक तराजू है, तो तराजू को अगर मुझे उसका सोल्यूशन निकालना, सर सोल्यूशन का मतलब क्या होता है, सर यहां पर आपने लिखा है सोल्यूशन, सोल्यूशन का मतलब क्या होता है सर, सोल्यूशन का मतलब है जैसे हम लिख रहे हैं seven x plus four is equal to three, तो ये एक इक्वेशन है, ये एक इक्वेशन है। सर अगर मुझे इसको बराबर करना है तो मुझे यहां पर x की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, यहां पर मुझे कुछ x की वैल्यू निकालनी पड़ेगी ताकि मैं ये दोनों को बोल सकूं कि ये सही में इक्वल है और ये कोई एक वैल्यू के लिए ही इक्वल होगा, ठीक है, कोई एक वैल्यू के लिए ही इक्वल होगा। तो यहां पर जब हम x की वैल्यू निकालेंगे ना, x की वैल्यू निकालेंगे, यही इसका सोल्यूशन होगा, यही इसका सोल्यूशन होगा। x की वैल्यू, x की जो वैल्यू होगी, x की जो वैल्यू होगी ये उसका सोल्यूशन होगा। तो सर ये सोल्यूशन निकाले कैसे, सर ये सोल्यूशन निकाले कैसे, तो इसके लिए आपको चार चीज याद रखनी है, ठीक है, चार चीज याद रखनी है। वो चार चीज क्या है याद रखना। फिर उसके बाद मैं आपको एक ट्रांसपोजिशन मेथड बताऊंगा जिससे आप बड़े आसानी से सारे क्वेश्चंस को सॉल्व कर लोगे, ठीक है। पहले आपको एक बात बहुत अच्छे से याद रखना कि भैया इक्वेशन एक तराजू है। मैं आज के वीडियो में तीन बार बोल चुका हूं ये, और आपको ये बात याद रखनी। तराजू का मतलब क्या है, अगर आप इक्वेशन के एक साइड में प्लस फाइव करोगे तो समझ रहे हो वो नीचे जा रहा है। तो भैया अगर वो नीचे जा रहा है तो आपको तराजू को बराबर करना है तो दूसरे तरफ भी प्लस फाइव करना पड़ेगा ताकि तराजू बराबर हो जाए, ताकि तराजू बराबर हो जाए। कहने का मतलब है अगर आप यहां पर प्लस फाइव करते हो इक्वेशन में, अगर आप इक्वेशन में एक साइड में प्लस फाइव करते हो तो दूसरे साइड भी प्लस फाइव करना होगा ताकि ये इक्वेशन बराबर रहे।
समझ में आ रहा है, समझ में आ रहा है। चलो सर अगर प्लस फाइव की बात तो हो गई, अगर मैं बोलता हूं मैं कर रहा हूं माइनस फाइव, मैं कर रहा हूं माइनस फाइव, तो एक साइड नहीं करना है, दोनों साइड करना है आपको। इक्वेशन को माइनस फाइव दोनों साइड करना है, ठीक है। समझ, समझ रहे हो, क्योंकि मैंने हमेशा ये बोला है और ये बात आपको याद रखनी है कि इक्वेशन है, और अगर वो इक्वेशन है तो उसे बराबर होना जरूरी है सर, बराबर होना जरूरी है सर। अगर माइनस फाइव करूंगा तो ये ऊपर चल जाएगा सर, इक्वेशन रहा ही नहीं अभी। अब यहां भी माइनस फाइव करूंगा तो ये यहां दोनों बराबर हो जाएंगे सर। इक्वेशन को इक्वेट करने का तरीका ही यही होता है, ठीक है। चलो सर माइनस फाइव हो गया सर, अगर मैं मल्टीप्लाई बाय फाइव करूं, एक साइड अगर मैं मल्टी, अरे मल्टी फाइव मत समझो, कोई भी नंबर मल्टीप्लाई बाय फाइव करूं तो सर आपको दोनों साइड मल्टीप्लाई बाय फाइव करना पड़ेगा, ठीक है। सर अगर मैं डिवाइड बाय फाइव करूं, अगर मैं डिवाइड बाय फाइव करूं तो दोनों साइड मुझे डिवाइड बाय फाइव करना पड़ेगा। कहने का मतलब यह है जो आप ऑपरेशन इक्वेशन के एक साइड लगा रहे हो वो आपको उसके दोनों साइड लगाना पड़ेगा ताकि इक्वेशन बराबर हो जाए। अगर आप ये नहीं करते हो तो आपका आंसर गलत हो जाएगा, ठीक है। अगर आप प्लस फाइव एक जगह कर दिया और उसके बाद आगे बढ़ते रहे तो आपका आंसर गलत हो जाएगा, क्योंकि आपने इक्वेशन तो बनाया नहीं। भैया इक्वेशन का मतलब ही तो ये होता है कि इक्वल रखना है उसे। क्लियर है? चलो सर आगे चलते हैं और इसमें कुछ करते हैं क्वेश्चन। देखो सर ये क्वेश्चन करने से पहले एक मेथड बताऊंगा जिसका नाम है ट्रांसपोजिशन मेथड। उसमें क्या होता है ना, देखो transposition method very important method. ये जो हमने पीछे पढ़ के आया ना, ये उसी का उसी का एडवांस वर्जन है। देखो प्लस अगर इक्वल टू के उस साइड जाएगा तो माइनस हो जाएगा, ठीक है। माइनस अगर इक्वल टू के उस साइड जाएगा तो प्लस हो जाएगा, ठीक है। मल्टीप्लीकेशन अगर इक्वल टू के उस साइड जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा, और डिवाइड अगर इक्वल टू के उस साइड जाएगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा। क्लियर है? क्या हो जाएगा? मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो ये चार इंपॉर्टेंट है सर। ये हुआ कैसे, ये हुआ कैसे, ये यहां पर जब आप करेंगे ना, ये यहां पर जब आप करेंगे ना तराजू वाला चीज, तब आपको समझ में आ जाएगा। मैं एक क्वेश्चन से आपको समझाऊंगा कि ये ऐसा होता क्यों है, और उसके बाद डायरेक्टली हम लोग ये यूज करेंगे, ठीक है। वरना आप बोलोगे सर यहां से ये ऐसा गया तो क्यों हो गया, ठीक है। तो ये वाला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन मैं आप लोग को सिंपल मेथड से समझाऊंगा और समझाऊंगा क्या होता है। देखो मुझे क्या चाहिए, इसका सोल्यूशन चाहिए। सोल्यूशन चाहिए मतलब मुझे एन की वैल्यू निकालना। तो सर अगर मुझे एन की वैल्यू निकालना है, अगर मुझे एन की वैल्यू निकालना है तो मुझे एन को अकेला करना पड़ेगा, बिल्कुल बात है। तो सर मैं क्या करूंगा, three n plus seven. Sir यहां सेवन क्या कर रहा है, सेवन को हटाओ, मुझे सेवन नहीं चाहिए तो मैं माइनस सेवन करूंगा। देखो सेवन को हटाने का तरीका क्या है, उसको जीरो बना दो। तो जीरो बनाने के लिए सेवन माइनस सेवन जीरो हो गया, बात हो गई। सर आगे चलते हैं, सर आगे बढ़ेंगे तो सर वही बात है, तराजू के एक साइड माइनस सेवन करेंगे तो दोनों साइड माइनस सेवन करना पड़ेगा। तो सर यहां पर भी आप माइनस सेवन कर दोगे। सर यहां पर क्या बचा, थ्री एन, और यहां पर क्या बचा, यहां पर बचा अठारह, ठीक है। सर यहां पर देखो एन है, सर यहां पर मुझे अगर एन को अकेला करना है तो मुझे यहां पर डिवाइड बाय थ्री करना पड़ेगा, मुझे यहां पर डिवाइड बाय थ्री करना पड़ेगा। तो सर डिवाइड बाय थ्री एक साइड करोगे तो दोनों साइड ना करना पड़ेगा, एक साइड से काम कैसे बनेगा। तो आप बोलोगे n is equal to six, समझ में आ रहा है। तो एन की वैल्यू क्या आ गई, सिक्स, एन सोल्यूशन है। तो सर आपने ये जो किया, यहां पर देखो प्लस सेवन था, यहां गया माइनस सेवन हो गया, यही तो मैंने ट्रांसपोजिशन मेथड में बताया था।
यही तो मैंने ट्रांसपोजिशन मेथड में बताया था, ठीक है। सर देखो यहाँ पर थ्री मल्टीप्लीकेशन में यहाँ गया तो डिवाइड में हो गया, थ्री यहाँ मल्टीप्लीकेशन में है, यहाँ गया तो डिवाइड हो गया। सर यही तो मैंने ट्रांसपोजिशन मेथड में बताया था, ठीक है। तो हर बार आपको ये करने की जरूरत नहीं है। अब आपको क्या करना है, वहां पर ट्रांसपोजिशन मेथड का यूज करना है, ठीक है। वरना आप प्लस सेवन माइनस सेवन करोगे, ठीक है, बट कब तक करोगे, इसलिए वहां पर ट्रांसपोजिशन मेथड आता है। क्लियर है? चलो आगे चलते हैं, इससे कुछ क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले आता है, देखो कुछ मैंने डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं लाया, मैंने आपके सामने कुछ वर्ड प्रॉब्लम के फॉर्म में लिखा है। अ शॉपकीपर सेल्स मैंगो, ठीक है, एक शॉपकीपर जो मैंगो सेल करता है उसके पास दो तरीके के मैंगो है बॉक्स में, एक छोटा बॉक्स है और एक बड़ा बॉक्स है, ठीक है। दो तरीके के बॉक्स है, तो हम बोलते हैं एस जो छोटा वाला है वो एस है और जो बड़ा वाला है वो एल है, ठीक है। देखो वर्ड प्रॉब्लम सॉल्व करना है, धीरे धीरे पढ़ना, वरना समझ में नहीं आएगा। A large box contain as many as eight small box plus four loose mango, ठीक है। तो ये क्या बोल रहा है, लार्ज मैंगो, लार्ज बॉक्स जो है भैया ऑब्वियस सी बात है, बड़ा डब्बा है तो बड़ा ज्यादा मैंगोज होंगे उसमें, बड़ा डब्बा है तो ज्यादा मैंगोज होंगे, तो उसमें कितने मैंगोज है, तो लार्ज वाले डब्बे में, लार्ज वाले डब्बे में आठ छोटे डब्बे के बराबर, आठ छोटे डब्बे के बराबर, आठ जो छोटे डब्बे हैं ना उसके उसके आठ गुना बराबर, और चार लूज मैंगो है, और चार लूज मैंगो है। समझ में आया? जितना छोटे डब्बे में मैंगो है उसका आठ गुना करके, जितना छोटे डब्बे में मैंगो है उसका आठ गुना करके जब आप उसमें चार जोड़ोगे उतने इसमें एल है, उतने इसमें क्या है, एल में क्या है, लार्ज वाले डब्बे में मैंगोज है, ठीक है। तो आपको इसके लिए इक्वेशन बनाना है, बन गया। अब इसको सॉल्व भी करना है। Which give you the number of mangoes in each small box, the number of box in large box is given to be hundred. तो बड़े वाले डब्बे में दिया हुआ है कि हंड्रेड है, बड़े वाले डब्बे में क्या दिया हुआ है कि सर हंड्रेड है, ठीक है। सर यहां तक तो बात बन गई, इसको सॉल्व करते हैं। सर यहां पर क्या है, एट एस। सर एस निकालना है, तो अगर मुझे एस निकालना है, अगर मुझे स्मॉल के लिए निकालना है तो मैं क्या करूंगा, फोर को यहां लेके आऊंगा। तो सर जब मैं फोर को यहां लेके आऊंगा तो यहां प्लस फोर है, यहां आएगा तो माइनस फोर होगा। Sir plus four equal to के इस साइड आएगा तो माइनस फोर हो जाएगा। अब याद रखना, मैं इस चीज को ना उल्टा भी लिख सकता हूं, मैं ये चीज को ना ऐसा भी लिख सकता हूं, बात एक ही है, बात एक ही है, कोई फर्क नहीं है। तो सर हंड्रेड माइनस फोर तो नाइनटी सिक्स होता है, मैं बोलूंगा बिल्कुल होता है, ठीक है। सर इसको आप सॉल्व करेंगे एस, अब बड़े ध्यान से देखना, एस अगर नाइन, एस अगर ये है तो एट यहां पर क्या है, एट यहां मल्टीप्लाई में है, यहां जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा, यहां जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। तो सर स्मॉल बॉक्स में कितने मैंगोज है, आप बोलोगे सर एट वन जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, तो आंसर आ जाएगा स्मॉल बॉक्स में बारह मैंगोज है, ठीक है। तो सर अगर एस में बारह है तो लार्ज में तो ऑलरेडी दिया ही हुआ है, क्लियर है। तो यही तो हमें निकालना था, क्लियर है। तो आपको बड़े आराम से धीरे धीरे ट्रांसपोजिशन मेथड का यूज करके सॉल्व करना है, ठीक है। चलो आगे चलते हैं, एक क्वेश्चन और करते हैं, ठीक है। People of Sundargram planted trees in a village garden. क्या बात है, प्लेट भैया ये देख रहे हो, ये ये अच्छे लोग हैं सुंदरग्राम वाले, ये लोग ना विलेज गार्डन में जो है कुछ पौधे लगा रहे हैं, ठीक है, आप लोग भी लगाइए। Some of the trees were fruit trees, कुछ उसमें से फ्रूट वाले ट्रीज हैं, ठीक है। The number of non fruit trees, जो नॉन फ्रूट ट्रीज है, ठीक है, अगर मैं नॉन वाले को एन से डिनोट करता हूं, ये कितने हैं, the number of non fruit trees were two more than, कितने हैं सर, दो ज्यादा है, दो ज्यादा है, किससे ज्यादा, देखो ये देखो बड़े ध्यान से सुनना, दो नॉन फ्रूट ट्रीज है, the number of non fruit trees were टू मोर, दो ज्यादा है, किससे? Three times the number of fruit trees, three times the number of fruit trees. क्या लिखा है? जो नॉन फ्रूट ट्रीज है वो दो ज्यादा हैं, three times the number of fruit trees. What was the number of fruit trees planted if the non fruit trees is 77? अगर नॉन फ्रूट 77 है, ये जो नॉन फ्रूट लिखा हुआ है ये कितना दिया हुआ है, ये 77 दिया हुआ है, तो आपसे बोला गया है what was the number of fruit trees. अगर आपने ये बना लिया, अगर आपने इक्वेशन बना लिया तो आप यहां पर फ्रूट ट्रीज नहीं निकाल सकते। बताना जरा, आप देखो इन काम तो यहीं पर था, अगर आपने ये बना लिया, अगर आपने ये बना लिया तो आपका काम आसान हो गया। अब सर यहां पर लगा दो ट्रांसपोजिशन मेथड, तो सर करते हैं। सर ये क्या है, थ्री एफ है। सर मुझे एफ निकालना, फ्रूट ट्रीज निकालना है, प्लस टू है, यहाँ प्लस टू है, यहाँ जाएगा माइनस टू हो जाएगा। मैंने बोला ठीक है। देखो अब यहां लिख देते हैं three F equal to seventy seven minus two seventy five. Sir F is equal to seventy five. Sir three यहाँ मल्टीप्लाई में, यहाँ जाएगा डिवाइड में आ जाएगा, F is equal to twenty five. तो सर फ्रूट ट्रीज कितने हैं, फ्रूट ट्रीज कितने हैं, कितने फ्रूट ट्रीज है, 25 फ्रूट ट्रीज है। क्लियर है? सो आई होप आपको ये चीज समझ में आ गई होगी। And the most important thing here, यहां पर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है वो ये है, क्या है सर कि प्लस यहां जाएगा माइनस होगा, माइनस यहां जाएगा प्लस होगा, मल्टीप्लीकेशन यहां जाएगा डिवाइड होगा, डिवाइड यहां जाएगा तो मल्टीप्लाई होगा। ये चार मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजें जो आपको याद रखना है। और यहां पर जो मैंने नाई के तराजू के बारे में बताया था कि अगर आप इक्वेशन के एक साइड कुछ करते हो तो दोनों साइड वही करना पड़ेगा, वरना आपका आंसर गलत आएगा, वरना आपका आंसर गलत आएगा, ये बात मेरी याद रखना, ठीक है। तो यहां तक हमने कुछ क्वेश्चंस किए, आई होप आपको समझ में आया होगा। लेकिन, लेकिन यहां तो मैंने सिर्फ आपको रिवाइज कराया, आपको करने पड़ेंगे इसके कुछ क्वेश्चंस खुद से सॉल्व, ठीक है। तब तक आपको समझ में नहीं आएगा जब तक आप इसे सॉल्व नहीं करोगे। तो मैंने आपके लिए यहां पर तो दो होमवर्क दिए, यहां पर मैंने दो इक्वेशन को, अ, आपको दिया है, ये आपको सॉल्व करना है और इसका जवाब कमेंट सेक्शन में देना है। मैं हो गया हूं यहां पर साइड, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा इस, आ, जो भी मैंने क्लास में पढ़ाया। बहुत ही सिंपल इक्वेशन है ये, और ये सिंपल इक्वेशन इतना सिंपल है कि हमने इसे बड़े जल्दी और कम समय में इसको समझा है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। Thank you so much.